दोस्तों, मैं फिर से यहाँ पर आया हूँ आपको कुछ स्ट्रैटेजी समझाने के लिए। तो दोस्तों, सबसे पहले तो ये बताना चाहता हूँ कि 9 और 10 जून के लिए हमने एक फ्री को कोर्स रखा है। 9 और 10 जून के लिए हमने एक फ्री कोर्स रखा है। तो ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स ने इसमें पार्टिसिपेंट्स होना चाहिए, उसका बेनिफिट लेना चाहिए, ऐसा मैं समझता हूँ। तो उसके लिए आपको जो व्हाट्सअप नंबर दिया गया है उसके ऊपर आपका नाम, आप कहाँ से हो, कौन से स्टेट से हो और आपका गांव का नाम कौन सा है, तो ये अगर आप दर्ज करेंगे तो ये कोर्स में आपकी एंट्री हो जाएगी। तो दोस्तों, ये कोर्स का बेनिफिट इसके इसलिए है कि अभी जो टाइम बचा है इसमें आपका रिवीजन होना चाहिए या तो स्टडी होना चाहिए। तो जो भी स्टडी होगा उसका आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा। तो चलो दोस्तों, अभी स्ट्रैटेजी के ऊपर मैं बात करता हूँ। तो दोस्तों, DRAWING के लिए कितने क्वेश्चंस आते हैं और कितने मार्क्स के लिए आते हैं, तो यहाँ पर मैं एक बताना चाहता हूँ कि DRAWING ये 80 मार्क्स से लेके तो 100 मार्क्स तक क्वेश्चन आते हैं। एग्जाम के अंदर 80 टू 100 मार्क्स के लिए क्वेश्चन आते हैं। इसमें प्रिंसिपल ऑफ DESIGN ये जो टॉपिक है, ये इसको सबसे ज़्यादा मार्क्स मैं बोलूँगा कि 20 मार्क्स यहाँ पर आते हैं। इससे भी ज़्यादा जो मार्क्स है ये 30 सेकंड के लिए आते हैं। तो ये दो जो टॉपिक है ये काफ़ी हार्ड है, लेकिन अगर आप स्टडी करोगे तो काफ़ी ईजी है। तो अभी जो 5-6 दिन बाकी है, 4-5 दिन जो बाकी है, इसमें आपने क्या करना चाहिए, तो ये दोनों के भी हंड्रेड हंड्रेड क्वेश्चंस आपने सॉल्व करने चाहिए, ऐसा मैं समझता हूँ। तो अगर ये हंड्रेड हंड्रेड क्वेश्चंस आप सॉल्व करेंगे तो आपको 20 मार्क्स और 30 मार्क्स, मतलब 30 सेकंड के लिए जो 30 मार्क्स है वो आराम से मिल जाएंगे। और प्रिंसिपल ऑफ DESIGN के लिए आपको थोड़ा स्टडी करना पड़ेगा, थोड़े याद रखने पड़ेंगे, लेकिन ये भी मार्क्स आपको इजीली मिल सकते हैं। तो दोस्तों, एक आर्ट, आर्ट करके जो टॉपिक आता है जिसमें बहुत सारे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं, वो भी लगभग देखा गया तो वो 15 मार्क्स के लिए आपको मिलता है। तो 15 मार्क्स मिलाना काफ़ी आसान है, थोड़ा सा आपको उसके लिए रटना पड़ेगा या तो बार-बार देखना पड़ेगा। तो ये दोनों भी चीज़ें आपको करनी, तीन टॉपिक बताए, इसको एक-एक दिन अगर देते हैं तो ये काफ़ी अच्छे से हो जाएंगे और आपके 65 मार्क्स यहाँ पर लगभग फिक्स हो जाएंगे। तो ये तीन ही टॉपिक के ऊपर आपके 65 मार्क्स यहाँ पर मिलते हैं। और बाकी जो सब्जेक्ट है, इमेजरी ग्राफिक है, कॉग्निटिव है, एस्थेटिक है, अ, कलर थ्योरी है, तो ये जो सारे टॉपिक्स है इसको थोड़े कम मार्क्स है, ये लगभग 35 मार्क्स के लिए आपको बाकी सारे टॉपिक्स आपको 35 मार्क्स के लिए मिल सकते हैं। तो 35 मार्क्स के लिए जो टॉपिक है उसके लिए बाकी जो बचे हैं 2 या 3 दिन उसमें आप स्टडी कर सकते हो। तो अगर आप सभी टॉपिक का अगर हिसाब किया, जैसा मैंने अभी बताया कि ये तीन टॉपिक को अगर डेली वन वन आवर्स अगर देते हैं और बाकी जो टॉपिक्स है इनको भी आप टोटली वन वन आवर्स देते हैं, मतलब सब टॉपिक मिलके अगर वन वन आवर्स आप करते हो तो दो या ढाई घंटा अगर आप डेली देंगे तो चार पाँच दिन जो बचे हैं इसमें दस पंद्रह घंटा आपका आराम से स्टडी हो सकता है। आपको मेरे हिसाब से 150 प्लस मार्क्स आराम से मिल सकते। तो दोस्तों 160 तक आपको जाना है तो जो मैंने DRAWING के और एप्टीट्यूड, जीके और मैथ्स और इंग्लिश, इनका भी अगर स्टडी कर लोगे तो 160 प्लस मार्क्स आपको आराम से मिल सकते हैं। लेकिन प्रॉपर स्टडी होना चाहिए और प्रॉपर आपने उसके तरफ देखना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर एक बात फिर से बताना चाहता हूँ कि आपके मार्क्स बढ़ाने के लिए हमने यहाँ पर एक फ्री कोर्स रखा है और ये फ्री, फ्री कोर्स का ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट आपने उठाना चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स ने यहाँ पर इसमें इनरोल होना चाहिए। तो दोस्तों ये 9 और 10 जून के लिए है। टाइमिंग हम आपको व्हाट्सअप के ऊपर बताएंगे। तो उसमें अगर आपका नाम दर्ज करना है तो व्हाट्सअप के ऊपर आप, आपका नाम, आप कहाँ से हो, आपका स्टेट कौन सा है, इतने तीन चीज़ें आपको यहाँ पर, अ, टाइप करनी है और ये मैसेज सेंड करना है। तो व्हाट्सअप नंबर यहाँ पर दिया गया है। तो दोस्तों जो मैंने स्ट्रैटेजी बताई उस हिसाब से अगर करेंगे और हमारा कोर्स अगर ज्वाइन करेंगे, ये बिल्कुल फ्री है, तो आपको मैं दावे के साथ बोलता हूँ कि आपको 150 प्लस मार्क तो मिलने ही मिलने हैं। तो चलो दोस्तों चलते हैं। Thank you, thank you very much.